नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राजन। मेरे तरफ से आप सब लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज मैं बात करूंगा एसी के ton wise oil charge. AC का जो Compressor होती है उसमें कितने का oil charge करना चाहिए या फिर उसमें कितने का ऑयल होता है, इन सब चीज़ों के बारे में आज मैं बात करूंगा। तो फ्रेंड्स देखिए, एसी का जो Compressor होती है वो अलग-अलग टन में होती है, जैसे कि एक टन, डेढ़ टन, दो टन, ढाई टन, तीन टन, चार टन, पाँच टन भी होती है। और इससे भी ऊपर के जो टन होती है आठ टन, दस टन, उसमें भी ऑयल होती है। तो फ्रेंड्स, आज मैं बात करूंगा कि एक टन से लेकर पाँच टन एसी का जो Compressor होती है उनमें कितने का ऑयल होती है और उसमें कितने का oil charge करना चाहिए अगर Compressor में कुछ दिक्कतें आ गई है तो। ऐसा कि फ्रेंड्स होता है कि कभी-कभी जो Compressor होती है, Compressor के जो अंदर ऑयल है उस ऑयल गंदगी फैल जाती है। गंदगी फैलने के कारण जो Compressor होती है, Compressor ओवर हीटिंग होती है, Compressor ट्रिप करती है। Compressor ट्रिप करने के कारण सिर्फ एक ही होता है, जो Compressor के अंदर ऑयल होती है उन ऑयल को ख़राब होना, उन ऑयल को एबनॉर्मल होना। तो फ्रेंड्स देखिए, जब आप इसी के अंदर डिपार्टमेंट में काम करते हैं, जब गैस चार्ज करते हैं, ऐसा कभी-कभी हुआ है कि आप एक, एक बार की जगह दो बार, दो बार की जगह तीन बार इसी में आपने गैस रिफिल कर लिया, उसके बाद भी आपके जो चॉकिंग प्रॉब्लम है, चॉकिंग प्रॉब्लम होता है, चॉकिंग फॉल्ट होती है, आपने डिस्ट्रीब्यूटर अलग से लगा लिया, डायर लगा लिया, फिर भी आपको चॉकिंग की फॉल्ट आती है, तब आपको जाके उसके ऑयल को चेक करना पड़ता है कि इसके अंदर ऑयल को तो ख़राब नहीं हो गया है। तो फ्रेंड्स, आपने पा लिया कि उसके अंदर ऑयल ख़राब है, तो आपको निश्चित तौर पे उस ऑयल को रिप्लेस करना चाहिए, उस ऑयल को निकल के नए से ऑयल उस पर डालना चाहिए। तो फ्रेंड्स ऐसा होता है। तो फ्रेंड्स ऐसा नहीं है कि हम लोग सिर्फ जो एसी होती है एसी के Compressor रिप्लेस करेंगे, गैस रिफिल करेंगे और, और एक्सेट्रा एक्सेट्रा करेंगे, ऐसा नहीं है कि फ्रेंड्स कभी-कभी ऐसा होता है कि ऐसा काम आ जाता है कि उसकी ऑयल जो होती है ऑयल को रिप्लेस करना पड़ता है। तो इन लिए बारीकी से कितने टन का एसी में कितने का एमएल oil charge करना चाहिए या कितने का होता है, इसका जो स्टैंडर्ड एक लेवल होती है उस लेवल को हर एक टेक्नीशियन को जानना चाहिए। या फिर उन जो डिपार्टमेंट होती है, डिपार्टमेंट पे जुड़े सारे लोग हैं, उन लोगों के इसके बारे में जानना चाहिए, ताकि वो बारीकी से इसके जान के उसके जो काम होती है उन काम को और बेहतर भी बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स आइए इस वीडियो को अच्छी तरह से जानते हैं और देखते हैं। तो फ्रेंड्स मेरे साथ जुड़ रहे हैं। <clears throat> तो फ्रेंड्स देखिए, एक टन का जो Compressor होती है, एक टन Compressor में 500 ml oil charge करना चाहिए। तो 500 ml जो ऑयल होती है वो एक टन एसी के लिए सही है। अगर आप इससे ऊपर भी oil charge करते हैं तो आपके लिए ये फ़ायदेमंद साबित नहीं होगा, क्योंकि जब इसका एक लिमिट होता है, इस लिमिट से ऊपर आप oil charge करोगे तो ये जो ऑयल होता है, इस ऑयल Compressor के पंपिंग के थ्रू, डिस्चार्ज के थ्रू निकल कर जो पाइप होती है, कॉपर पाइप, इवापोरेटर, कंडेंसर, उनमें जाके ये फैलेगी और आपकी जो एसी के कूलिंग है, कूलिंग वगैरह भी कम कर देगी, कूलिंग लेस होगी। तो आपको ध्यान देना चाहिए कि जो लिमिट होता है उन लिमिट के ऊपर ना जाए तो ही बेहतर होगी। तो फ्रेंड्स आइए आप जानते हैं कि डेढ़ टन एसी के अंदर हमें कितने एमएल का oil charge करना चाहिए। तो फ्रेंड्स डेढ़ टन जो एसी होती है, डेढ़ टन जो Compressor होती है, उनके लिए हमें 700 से लेके seven five zero M L oil charge करना चाहिए, यानी कि 700 से लेके 750 एम एल तक के oil charge करना चाहिए। तो फ्रेंड्स एक बात मैं और एक बता दूं कि अगर आपके 150 इधर उधर हो जाए तो कुछ भी फ़र्क नहीं पड़ेगी, उससे भी ज़्यादा कम या ज़्यादा होना नहीं चाहिए। तो फ्रेंड्स आइए दो टन के बारे में जानते हैं। जो दो टन की Compressor होती है उनमें 900 से लेके एक हज़ार एम एल तक, यानी कि एक लीटर तक आप उसमें oil charge कर सकते हैं। और जो ढाई टन की Compressor होती है, ढाई टन के Compressor में 1100 एम एल से लेके 1200 एम एल तक आप उसमें oil charge रख सकते हैं, कर सकते हैं, या फिर जो नए Compressor होती है उसके अंदर ये ऑयल मौजूद होती है। तो फ्रेंड्स आइए आप जानते हैं तीन टन के बारे में। जो तीन टन के एसी है, तीन टन, चार टन, पाँच टन जो एसी है, ये जो वर्कशॉप होती है, जो पर्सनल वर्कशॉप होती है, उन सब वर्कशॉप में ये जो एसी होती है तीन टन, चार टन, पाँच टन खूबी बहुत कम आती है और इनके बारे में जानने का बहुत कम ऑप्शन होती है। तो फ्रेंड्स आज मैं ये भी बताऊंगा कि आप उससे कैसे जान सकते हैं कि उसके ऑयल कितनी होती है या फिर उसमें ऑयल कितने का चार्ज होना चाहिए। तो फ्रेंड्स देखिए, उसके जो ऑयल होती है तीन टन में आप 1500 सौ एम एल oil charge कर सकते हैं ताकि आपके लिए बेहतर साबित होगी। और फ्रेंड्स जो चार टन की एसी होती है उसके अंदर आप 1700 एम एल तक oil charge करना चाहिए। अगर 1700 एमएल के नीचे करते हैं, जैसे कि पंद्रह सौ एम एल या बारह सौ एम एल, ऐसा होना नहीं चाहिए। अगर ऐसा होता है तो Compressor की जो कॉयल होती है, कॉयल बर्न हो सकती है, जल सकती है और Compressor ओवरहीटिंग भी हो सकती है। तो आपको ध्यान देना चाहिए कि जो लिमिट होती है उस लिमिट के अंदर ही रहना चाहिए।
हाँ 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 हाँ
उसके सौ या पचास थोड़ा कम या ज़्यादा होने से कुछ फ़र्क नहीं होगी, और उससे ज़्यादा फ़र्क होगी या ज़्यादा होगी तो आपके लिए बहुत ही नुकसान साबित होगी।
हाँ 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 हाँ।
तो फ्रेंड्स, आइए आप जानते हैं पाँच टन एसी के जो ऑयल होती है उनमें कितने की एमएल तक oil charge करना चाहिए।
आपके लिए फ़र्स्ट टाइम होती है।
तो फ्रेंड्स, आइए आप अभी देखते हैं।
आपके लिए आपके लिए इतना ही।
तो फ्रेंड्स देखिए, पाँच टन एसी में जो one nine zero zero M L से लेके टू हंड्रेड एम एल तक oil charge करना चाहिए।
धन्यवाद। अस्सलाम वालेकुम। हाँ।
तो फ्रेंड्स, ये जो ऑयल होती है ये स्टैंडर्ड लेवल की ऑयल होती है। स्टैंडर्ड जो दिया गया एमएल है, ये एमएल है। अगर आप इसे कम या ज़्यादा करना चाहते हैं तो वो आपकी ऑन ड्यूटी है, आपके ऊपर है। इसके लिए मैं या मेरे चैनल कुछ जिम्मेदार नहीं रहेगी। तो फ्रेंड्स, ये थी आज के छोटी सी जानकारी। तो फ्रेंड्स, आप लोगों को ये वीडियो कैसा लगा आप मुझे नीचे कमेंट करके बता सकते हैं। और फ्रेंड्स, अगर बहुत अच्छा लगा है तो दोस्तों के साथ इस वीडियो को ज़रूर शेयर करें ताकि उन लोगों के इनके बारे में, इसके बारे में पता चल सके। तो फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही। नमस्कार, धन्यवाद। मिलेंगे किसी नई और एक वीडियो के साथ।